अलू अर्जन सहाब की पुष्पा दोस्तों हम सबको पता है कि लॉक्डॉण के दौरान उनकी फिल्म का एक पोस्चर रिलीज हुआ था जिसमें बहुत जादा इंटेंस लग रहे थे इतने लंबे बालों के साथ तो अब दोस्तों क्या है खास मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं पुष्पा का फाइनली दोस्तों एक बहुती बड़ा और बहुती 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 पोस्टर और रिलीजिंग डेट जो है पता चल चुकी है चालिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीज इन्हों कि पुष्पा के बारे में सबसे पहले एक कातिल पोस्टर बनाया हह उन्होंने और पलस उसमें रिलीजिंग डेट भी है जो की सिनेमा घरों में रिलीज होगी 13 अगर्स 2021 को जिहां दोस्तो पुष्पा जो है वो 13 अगर्स 2021 को रिलीज हो रही है चिनेमा घरों में और इसका बहुत ही कातिल यह पोस्चर है दोस्तो जबर्दस है इन्हों ने लिखा है अलो अर्जुन साथ ने लिखा है कि पुष्पा लोडिंग इन थीटर from 13th August 2021 excited to meet you all in cinemas this year hoping to create the same magic one more time with फिर उसके बाद उन्होंने अपने team का नाम लिखा है so दोस्तो आपको बताना चाहता हूँ तो 13 अगस्त को रिलीज होने वाली है पुष्पा and super doper excited जिस तरीका से पुष्पा की अगर मैं बात करूँ तो पुष्पा को बहुत अच्छा response मिल रहा है दोस्तो और इसके poster में ही लोगों ने इतने ज्यादा oh my god, लोगों ने कितने सारे comments करे हैं यार it's amazing, it's truly amazing दोस्तो, बहुत सारे comments करे हैं लोगों ने और लोग पुष्पा के लिए बहुत सादा excited है, कह रहे हैं कि तेरा तारीक का हमें बेस सब्री से इंतजार है, तेरा अगस्त का यह posture भी बहुत intense है जहापे जंगली मानुष की तरह लग रहे है और पूरे कबीले को जैसे ऐसा लग रहा है कि पूरे कबीले को उन्होंने जो है एक सामराज्य बना रखा है अपना और जैसे काल किये नहीं थे उसमें बहु बली में वैसे ही एक कबीला है देखते हैं कि क्या होता है वेल, we are looking forward for it अलु अर्चुन साहब all the very best दोस्तों आपको क्या है कहना कमेंच सेक्षन में जरूर बताएं चलता हूं मैं